Welcome friends, class 6 science chapter number 3 तंतु से वस्त्र तक हम पढ़ेंगे। इस चैप्टर के बारे में आपको बहुत ही ध्यान से समझना है और ये आपको बहुत ही ईजिली समझ में आ जाएगा। तो देखिए, तंतु से वस्त्र तक, किसी भी वस्त्र का यदि हम बहुत ही छोटे स्तर पे जाएं तो बहुत ही छोटे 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 धागों से मिलकर बना होता है। समझ में आया आपको? जैसे कि कोई भी बिल्डिंग होता है, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें आप देखते होंगे, जो बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनती हैं वो छोटे छोटे ईंटों से बनी होती हैं, छोटे छोटे हमारे ईंट से बनी होती हैं। तो इन बिल्डिंगों को बनाने के लिए छोटे छोटे ईंट की ज़रूरत पड़ती है और सीमेंट की ज़रूरत पड़ती है। इसी तरीके से एक वस्त्र को तैयार करने के लिए छोटे छोटे तागों की और तंतु की ज़रूरत पड़ती है। तो उसे ही हम क्या करते हैं, छोटे छोटे जो धागे लगे होते हैं बहुत ही बारीकी से, उसे तंतु कहते हैं। तो इसी बारे में पूरा चैप्टर है कि कैसे फॉर्मेशन किया जा रहा है वस्त्र का। तो आइए हम पढ़ते हैं। पहेली और बूझो ने अपने स्कूल में आयोजित की गई विज्ञान प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार जीता। वे दोनों अत्यधिक उत्तेजित थे और उन्होंने प्राप्त हुई पुरस्कार राशि से अपने माता-पिता के लिए वस्त्र खरीदने का निश्चय किया। वे कपड़े की दुकान पर वस्त्र सामग्री की विस्तृत विविधता को देखकर उलझन में फंस गए। समझ रहा है आप लोग? देखिए, पहेली और बूझो क्या करते हैं कि अपने स्कूल की प्रतियोगिता में जीत जाते हैं वो लोग, और जो राशि जीतते हैं उससे जाते हैं अपने मम्मी पापा के लिए वस्त्र खरीदने जाते हैं वो लोग। वहाँ पे जैसे ही वो लोग एंट्री करते हैं मार्केट में, वहाँ पे बहुत ढेर सारे वस्त्र दिखाई पड़ते हैं। तो ये उलझन में फंस जाते हैं कि कौन सा कपड़ा लें और कौन सा ना लें। समझ में आ रहा है? तो यही लिखा हुआ है यहाँ पे, विस्तृत विविधता। समझ में आया? तो आगे चलिए। दुकानदार ने उन्हें यह समझाया कि कुछ कपड़े अथवा वस्त्र सूती हैं तो कुछ संश्लिष्ट कृत्रिम हैं। समझ में आ रहा है? उसके पास ऊनी मफलर तथा साल भी थे। दुकान में भी बहुत सी रेशमी साड़ियाँ भी थीं। पहेली तथा बूझो अत्यधिक उत्तेजित दिखाई दे रहे थे। उन्होंने इन विभिन्न कपड़ों को स्पर्श किया और उनके बारे में जानकारी प्राप्त की। अंत में उन्होंने एक ऊनी मफलर तथा एक सूती साड़ी खरीदी। समझ में आया? जब वो लोग दुकान में जाते हैं तो वहाँ का जो दुकानदार होता है, रेशमी, ऊनी, सूती, कई तरह के कृत्रिम कपड़े तथा कई तरह के नेचुरल से बने चीज़ें को वो दिखाता है। तो उनमें से उनको मफलर और सूती साड़ी खरीदते हैं। समझ में आ रहा है? तो आगे चलिए। कपड़े की दुकान का भ्रमण करने के पश्चात पहेली और बूझो ने अपने आसपास में विभिन्न प्रकार के वस्त्रों को ध्यान से देखना आरंभ कर दिया। उन्होंने यह देखा कि बेडशीट बिस्तर पर बिछाने की चादर, यानी कि जो बेडशीट था कंबल, पर्दे, मेजपोश, तौलिए और झाड़न, डस्टर आदि ये सभी भिन्न भिन्न प्रकार के कपड़ों से बने हुए थे। वो लोग वहाँ जितने भी कंबल, पर्दे, मेजपोश आदि थे वो सब अलग अलग प्रकार के कपड़े से बने हुए थे। यहाँ तक कि उनके अपने बस्ते तथा बोरे भी किसी प्रकार के वस्त्र से बने हैं। उन्होंने इन सभी वस्त्रों की पहचान सूती, ऊनी, रेशमी अथवा संश्लिष्ट कृत्रिम के रूप में किया। संश्लिष्ट ही क्या होता है? कृत्रिम होता है। क्या आप भी इन वस्त्रों से कुछ की पहचान कर सकते हैं? देखिए इसमें वस्त्रों की पहचान करने के लिए बोल रहा है, तो आइए हम आगे वस्त्रों में विविधता के बारे में हम समझते हैं। वस्त्रों में विविधता यानी कि वस्त्र में कितने प्रकार के अलग अलग वेराइटीज़ आते हैं उसके बारे में ये समझने के लिए बोल रहा है। तो क्रियाकलाप एक दिया हुआ है, अपने पास के किसी दर्जी की दुकान का भ्रमण कीजिए, सिलाई के बाद बचे कपड़े की कतरन एकत्र कीजिए, कपड़े की प्रत्येक कतरन को स्पर्श करके उसके स्पर्श का अनुभव कीजिए, दर्जी की सहायता से उससे पूछकर कुछ कपड़ों पर सूती, रेशमी, ऊनी संश्लिष्ट के लेबल लगाने का प्रयास कीजिए। समझ में आ रहा है? क्या आप यह जानते हैं, क्या आप यह जानना चाहते हैं कि ये विभिन्न कपड़े किस प्रकार बनते हैं? जब आप किसी कपड़े का अवलोकन करते हैं तो वह एक सतत टुकड़ा प्रतीत होता है। अब इसे ध्यान से देखिए, आपने क्या देखा? देखिए दर्जी के यहाँ जाने के लिए बोल रहा है, और जो दर्जी दर्जी के यहाँ आप जनरली देखते होंगे बहुत सारे अलग अलग प्रकार के कई तरह के कपड़े कटे हुए बहुत सारे इधर उधर बिखरे पड़ते हैं। तो बोल रहा है कि उनको इकट्ठा करके वो दर्जी से पूछना है कि कौन कौन सा कपड़ा है। समझ में आया? यही चीज़ का पूछने के लिए बोल रहा है। इससे आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। क्रियाकलाप टू देखिए, सूती कपड़े का वही टुकड़ा चुनिए जिस पर आपने क्रियाकलाप एक में लेबल लगाया था। इसके एक सिरे पर कोई ढीला धागा या तागा ढूंढने का प्रयास कीजिए और इसे बाहर खींचने का। यदि कोई ढीला तागा दिखाई ना दे तो पिन अथवा सुई की सहायता से आप एक तागा धीरे धीरे बाहर खींच सकते हैं। हम यह देखते हैं तागों को एक साथ व्यवस्थित करने पर वस्त्र बना है। ये तागे किससे बनते हैं? देखिए जब आप छोटे छोटे उन कपड़ों को लाएंगे जो कटे हुए थे दर्जी के यहाँ से, तो आपको साइड साइड में ऐसे ऐसे निकले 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 बहुत सारे वो तागे होंगे, तो उनमें से एक तागा को ऐसे खींच के निकालना है। तो देखिए जब ये तागा खींचेंगे ना तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ ना कपड़े से कोई तागा या तंतु खींचना, तो वही वही चीज़ क्या होता है, तागा या फिर उसे तंतु बोलते हैं। आगे आपको समझ में आएगा कि तंतु क्या होता है क्लियरली। देखिए क्रियाकलाप तीन में देखिए यहाँ पे तंतु लिखा है ना, किसी सूती कपड़े के टुकड़े से कोई तागा बाहर निकालिए। इस तागा के टुकड़े को मेज़ पर रखिए। इस तागे के टुकड़े के एक सिरे को अपने अंगूठे से दबाइए। देखिए ऐसे दबाना है, एक सिरे को अंगूठे से दबाना है, समझ में आ रहा है? दबाइए। तागे के दूसरे सिरे को इसकी लंबाई के अनुदिश तीन दशमलव चार में दर्शाए गए अनुसार अपने नाखून से खरोचिए। क्या आप इसके सिरे पर यह दिखाई देता है कि तागा पतली लड़ियों में विखंडित हो जाता है? देखिए, एक बगल से वो दोनों बगल से हाथ से दबाने के लिए बोल रहा है और इस पे नाखून चलाने के लिए बोल रहा है तागे पर। समझ में आ रहा है? तो जैसे ही तागे पे चलाएंगे, नाखून चलाएंगे तो इसमें बहुत छोटा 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 चारों बगल रेशे निकल जाएंगे। वही चीज़ ऑब्जर्व करने के लिए बोल रहा है। देखिए इस तरह का दिख रहा है, तागा पतली लड़ियों में विखंडित हो जाता है, इस तरीके से विखंडित हो जाएगा। सुई में तागे को पिरोने यानी कि डालने का प्रयास करते समय भी आपने ऐसा ही परीक्षण किया होगा। कई बार तागा का यह सिरा कुछ पतली लड़ियों में पृथक हो जाता है। ऐसा होने पर तागे की सुई की नोक से गुजरना कठिन हो जाता है। तागे की ये दिखाई देने वाली पतली लड़ियाँ भी हैं और अत्यधिक पतली लड़ियों से मिलकर बनी होती है, जिन्हें हम तंतु कहते हैं। देखिए, तागे की ये जो लड़ियाँ आपको दिखाई पड़ती हैं वो पतली लड़ियों से मिलकर बनी होती हैं। तो जो पतली लड़ियों से मिलकर बनी होती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? तंतु कहते हैं। समझ में आ गया आपको? कई बार आप देखते हैं कि सुई में धागा डालते वक्त क्या होता है, उसके जो रेशे होते हैं, उसके जो तंतु होते हैं इधर उधर बिखर जाते हैं, इधर उधर बिखर जाते हैं, इसलिए वो सुई में नहीं घुस पाता है। यही चीज़ यहाँ पे बोला है और तंतु को समझाया है कि अधिक पतली लड़ियों से मिलकर बना हुआ तागा क्या कहलाता है, जिन्हें हम, वो किससे मिलकर बना होता है? तो तंतु से मिलकर बना होता है। आगे चलिए समझिए। वस्त्र तागों या धागों से मिलकर बनते हैं तथा तागों में भी आगे तंतुओं से मिलकर बने होते हैं। ये तंतु कहाँ से आते हैं? आप समझिए कि ये तंतु जो बन रहे हैं धागे, ये कहाँ से आते हैं? कुछ वस्त्रों जैसे सूती, जूट, रेशमी तथा ऊनी के तंतु पादपों तथा जंतुओं से प्राप्त होती है। जूट, रेशमी तथा ऊनी आदि ये सब प्रकृति से प्राप्त होती है। इन्हें हम प्राकृतिक तंतु कहते हैं। जो हमें जंतु से या फिर पादप पदार्थों से, पादप चीज़ों से हमें प्राप्त हो, उसे हम प्राकृतिक तंतु कहते हैं। रुई तथा जूट, जूट यानी कि पटसन पादपों से प्राप्त होने वाले तंतु के उदाहरण है। देखिए, पादप से प्राप्त होने वाली यानी कि पौधों से प्राप्त होने वाली जो तंतुएं हैं उसका उदाहरण क्या है? तो रुई तथा जूट। आप इसे याद कर लीजिएगा, पटसन भी कहते हैं इसको। इसको आपको याद कर लेना अच्छे से कि जो तंतु हैं जो कि प्राकृतिक से पाए जाने वाले हैं, पादप से पाए जाने वाले, वो क्या है? रुई तथा जूट। ऊन तथा रेशम जंतुओं से प्राप्त होते हैं। ऊन और रेशम जो होता है वो जंतु से प्राप्त होता है। ऊन भेड़ अथवा बकरी की कर्तित्व ऊन से प्राप्त होता है। इसे खरगोश, याक तथा ऊँटों के बालों से भी प्राप्त किया जाता है। रेशमी तंतु रेशमी रेशम की कीट कोकुन से खींचा जाता है। जो रेशमी तंतु होते हैं वो रेशम कीट से कोकुन से खींचा जाता है। समझ में आ रहा है? चलिए अब आगे बढ़िए। हजारों वर्ष तक वस्त्र निर्माण के लिए केवल प्राकृतिक तंतुओं का ही उपयोग होता था। पिछले लगभग सौ वर्षों से ऐसे रासायनिक पदार्थों जिनका स्रोत पादप अथवा जंतु नहीं है, ऐसे तंतुओं का निर्माण किया जा रहा है। इन्हें संश्लिष्ट तंतु तंतु कहते हैं। अब देखिए, पिछले सौ वर्षों से लगभग रासायनिक पदार्थों से रासायनिक पदार्थों जिनका स्रोत पादप अथवा जंतु नहीं है, समझ में आ रहा है, जिनका स्रोत पादप अथवा जंतु नहीं है, यानी कि पौधे और जंतु नहीं है, वो रासायनिक पदार्थों से निर्माण किए जाते हैं जो तंतु, उसे संश्लिष्ट तंतु कहते हैं। यानी कि उसका प्राकृतिक स्रोत नहीं होता है, वो मैन मेड होता है, यानी कि वो हाथ से बनाया गया होता है इंसानों द्वारा। इसका एग्जाम्पल है संश्लिष्ट तंतु का पॉलिएस्टर है, नायलॉन है और एक्रिलिक। संश्लिष्ट तंतुओं के कुछ उदाहरण हैं, पॉलिएस्टर, नायलॉन और एक्रिलिक। इसको आपको ध्यान से समझना है। कुछ पादप तंतु, रुई, यानी कि पौधों से प्राप्त होने वाले तंतु, पादप तंतु जो है पौधों से प्राप्त होने वाले तंतु। पहला दिया हुआ रुई के बारे में, तो बहुत ही ध्यान से आपको समझना है कि तंतु जो है दो तरीके चीज़ों से पाया जाता है, एक तो जंतुओं से और दूसरे पादपों से, यानी कि पौधों से। तो जो पादप से प्राप्त होने वाले हैं, पौधे से प्राप्त होने वाले हैं, उसे हम पहला पहला रुई के बारे में दिया हुआ है, जो कि पौधों से प्राप्त होता है। क्या आपने कभी तेल के लैंपों के लिए बत्ती बनाई है? इन बत्तियों को बनाने के लिए क्या आप बनाने के लिए आप क्या उपयोग में लाते हैं? इस रुई का उपयोग गद्दों, रजाइयों तथा अन्य तकियों में भी किया जाता है। कुछ रुई लीजिए, इसे खींचकर पृथक कीजिए और इसके किनारों को ध्यान से देखिए। आपने क्या प्रेक्षण किया है? ये छोटी पतली लड़ियाँ जिन्हें आप देख रहे हैं कपास तंतुओं से बनी है। रुई कहाँ से आती है? इसे खेतों में उगाया जाता है। साधारणतः कपास के पौधे वहाँ उगाए जाते हैं जहाँ की मृदा काली तथा जलवायु उष्ण होती है। कपास देखिए कहाँ उगाया जाता है, जहाँ की मृदा यानी कि जहाँ की मिट्टी काली होती है और तथा जलवायु उष्ण होती है। क्या आप ऐसे कुछ राज्यों के नाम बता सकते हैं जहाँ हमारे देश में कपास कृषि की जाती है? तो आप इसको ज़रूर सर्च कर लीजिएगा इंटरनेट से कि कपास का जो कृषि है वो कहाँ की जाती है, कौन से राज्य में की जाती है। तो ये आपको और भी जनरल नॉलेज इससे आपका और भी अच्छा हो जाएगा। कपास पादप के फल कपास गोलक लगभग नींबू की माप के होते हैं। कपास लगभग नींबू जो आपने देखा होगा जनरली उसके माप का होता है। पूर्ण परिपक्व होने पर बीज फूटकर खुल जाता है तथा अब कपास तंतुओं से ढके बिनौले कपास बीज को देखा जा सकता है। क्या आपने ऐसा कपास खेत देखा है जो कपास चुने जाने के लिए तैयार हो चुका है? इस समय खेत कपास के परिफुल्लों रोओं में इतना श्वेत हो जाता है जैसे हम हिम ने ढक लिया हो। देखिए, जब कपास की खेती होती है तो बहुत ही लंबी, जब बहुत ही लंबी चौड़ी खेती होती है तो वो ऐसे दिखती है, देख रहे हैं आप, ऐसे दिखती है और वो दूर दूर तक ऐसे दिखती है, तो ऐसा लगता है कि वो हिम से ढका हुआ है, यानी कि बर्फ़ से ढका हुआ है। समझ में आ रहा है? साधारणतः इन कपास बालों से कपास को हस्त चयन द्वारा प्राप्त किया जाता है। इसके पश्चात कपास से बीजों को कर्तन द्वारा पृथक किया जाता है। इस प्रक्रिया को कपास ओटना कहते हैं। समझ में आया? जैसे कि जो कपास होता है उसको पृथक करने के लिए जो उसमें बेकार से जो चीज़ होते हैं उनको अलग करने के लिए कपास बालों से कपास को हस्त चयन द्वारा प्राप्त किया जाता है। समझ में आ रहा है? तो जो बेकार की चीज़ है उनको हटा दिया जाता है और जो अच्छी हैं उसमें से उनको ले लिया जाता है। इस चीज़ को क्या कहते हैं? कपास ओटना कहते हैं। देखिए कपास ओट रहे हैं, समझ में आ रहा है? तो इससे वो लोग इन मशीनों का उपयोग किया जाता है। जूट और पटसन, यानी कि जूट पटसन, पटसन तंतु को पटसन पादप के तने से प्राप्त किया जाता है। और ये जो पादप है, देखिए पहला तो हमने रुई के बारे में पढ़ा जो कि फल से प्राप्त किया जाता है। जो भी वो पौधा होता है वो फल के रूप में ऊपर फूटता है और उससे रुई प्राप्त किया जाता है, परंतु इसमें थोड़ा सा उल्टा है, इसमें जूट जो है वो तने से प्राप्त किया जाता है। समझ में आ रहा है? पौधे के तने से प्राप्त किया जाता है। भारत में इसकी खेती वर्षा ऋतु में की जाती है। भारत में पटसन को प्रमुख रूप से पश्चिम बंगाल, बिहार तथा असम में उगाया जाता है। जो पटसन की खेती होती है वो पश्चिम बंगाल में, बिहार तथा असम में उगाया जाता है। सामान्यतः पटसन यानी पटसन पादप फसल को पुष्पन अवस्था में काटते हैं। जैसे वो पुष्पन अवस्था में होते हैं, पुष्प दिए होते हैं, उसी समय इनकी कटाई होती है। फसल कटाई के पश्चात पादपों को तना को कुछ दिनों तक जल जल में डुबो कर रखा रखते हैं। ऐसा करने पर तन तना गल जाते हैं और उन्हें पटसन तंतुओं से हाथों द्वारा पृथक कर लिया जाता है। समझ में आ रहा है? वो फसल की कटाई करने के पश्चात उसे पानी में डुबो कर रख दिया जाता है। ऐसा करने पर तना जो होता है वो गल जाता है और पटसन तंतुओं से हाथ से बाहर निकाल लिया जाता है, पृथक कर लिया जाता है। देखिए ये पटसन पादप है जो आप देख रहे हैं, ये पटसन पादप है। वस्त्र बनाने से पहले इन सभी तंतुओं को तागा में परिवर्तित कर लिया जाता है। ऐसा कैसे किया जाता होगा, आइए हम आगे पढ़ते हैं। सूती तागे की कताई। अब देखिए, अब तागे की कताई अब बताया जाएगा यहाँ पे। यहाँ पे देखिए रुई से तागा बनाना। यहाँ पे क्या किया हुआ है कि एक आदमी ने छोटा सा ऐसे रुई का एक गोला लिया हुआ है और उसे दोनों बगल से ऐसे खींचता गया है उंगलियों से दबा के, समझ में आ रहा है। और जैसे जैसे दबा के खींचता गया है वो राउंड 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 ऐसे ऐसे नचा रहा है दोनों दोनों हाथों से अपोजिट डायरेक्शन में नचा रहा है। इसके वजह से एक लंबा वो क्या होता है, तागा बनता है। समझ में आ रहा है? उसी तरीके से चरखा में भी यहाँ पे तागा तागा को बनाया जाता है और उसे लपेटा जाता है ताकि वो आगे वस्त्र बनाने के लिए भेजा जा सके। अब देखिए, सूती तागे की कताई कैसे की जाती है, इसके बारे में क्रियाकलाप यहाँ पे दिया हुआ है। क्रियाकलाप चार, एक हाथ में कुछ रुई पकड़िए, दूसरे हाथ हाथ के अंगूठे तथा तर्जनी के बीच कुछ रुई की चुटकी भरिए और इसे धीरे धीरे खींचिए तथा रेशों को लगातार ऐंठते भी रहिए। जैसे मैंने अभी बताया कि रेशे को क्या करना है, बाहर खींचना है और उसे ऐंठते भी रहना है। रेशों से तागा बनाने की प्रक्रिया को कताई कहते हैं। समझ में आ रहा है? देखिए, जो रेशे होते हैं छोटे छोटे, उन रेशों से धागा, धागा फिर कह लें या फिर तागा कह लें, तो धा रेशों से धागा बनाने की जो प्रक्रिया होती है उसे कताई कहते हैं। इस प्रक्रिया में रुई के एक पुंज से रेशों को खींचकर ऐंठते हैं। ऐसे करने से रेशे पास पास आ जाते हैं और तागा बन जाता है। कताई के लिए एक सरल युक्ति हस्त तकुआ का उपयोग किया जाता है जिसे तकली कहते हैं। समझ में आ रहा है? कताई के लिए सरल युक्ति हस्त तकुआ का उपयोग किया जाता है जिसे हम तकली कहते हैं। देखिए, तकली का ये है, एक तकली है, समझ में आ रहा है? ये हाथ से यूज किया जाता है जो कि कताई का एक सरल तरीका होता है। समझ में आ रहा है? देखिए, हाथ से प्रचलित कताई में उपयोग होने वाली एक अन्य युक्ति चरखा है। एक तो हाथ से उपयोग में करने जाने वाली तकली है और दूसरा क्या है, चरखा है, जो हाथ से उपयोग करके हम धागों की कताई कर सकते हैं। चरखे के उपयोग को राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने स्वतंत्रता आंदोलन के एक पक्ष के रूप में लोकप्रियता प्रदान की थी। उन्होंने लोगों को हाथ के कटे तागों से बुने वस्त्रों को पहनने तथा ब्रिटेन की मिलों में बने आयातित कपड़ों का बहिष्कार करने के लिए प्रोत्साहित किया था। समझ में आ रहा है? देखिए, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी तो गांधी जो थे, उन्होंने क्या किया था कि अंग्रेज़ों का बहिष्कार करने के लिए, उनके कपड़े, उनकी नीति बहिष्कृत करने के लिए उन्होंने खुद खादी का कपड़ा तैयार करने के लिए उन्होंने आंदोलन चलाया था, ताकि हम खुद अपना कपड़े की कताई करें और कपड़े की बुनाई करें। समझ में आ रहा है? 1956 में उन्होंने संगठन का निर्माण किया जिसे खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग कहते हैं। उन्होंने 1956 में एक संगठन का निर्माण किया था जिसे खादी और ग्रामोद्योग आयोग कहते हैं। बृहद पैमाने पर तागों की कताई का कार्रवाई कार्य कताई की मशीनों की सहायता से किया जाता है। कताई के पश्चात तागों का उपयोग वस्त्र बनाने में किया जाता है। अब जब कताई कर लिया जाता है, बहुत ही लंबी लंबी पतली पतली जब धागे बन जाती हैं, तब उसको क्या किया जाता है, वस्त्र के लिए उपयोग किए करने के लिए लेके जाया जाता है। अब देखिए, तागे से वस्त्र कैसे बनाते हैं, इसके बारे में यहाँ पे दिया हुआ है। तो तागे से वस्त्र बनाने की विधियाँ हैं, इन दो प्रमुख विधियों बनाई तथा बंधाई कहते हैं। समझ में आ रहा है? इनकी दो प्रमुख विधियाँ होती हैं वस्त्र बनाने की धागों से, तो उसे हम क्या क्या कहते हैं, बुनाई कहते हैं और बंधाई कहते हैं। तो बुनाई के बारे में हम समझते हैं। क्रियाकलाप दो में आपने यह ध्यान दिया होगा कि वस्त्र तागों के दो सेटों जिन्हें एक साथ व्यवस्थित किया जाता है से मिलकर बनते हैं। तागों के दो सेटों को आपस में व्यवस्थित करके वस्त्र बनाने की प्रक्रिया को बुनाई यानी कि वीविंग कहते हैं। आइए कागज़ की कुछ पट्टियों बनाने का प्रयास करें, बुनने का प्रयास करते हैं। समझ में आ रहा है? देखिए बुनाई जो है वो पेपर वीविंग होता है। अभी समझ में आ जाएगा आपको, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, भिन्न रंगों की दो कागज़ की सीट लीजिए, दोनों में से 30 सेंटीमीटर लंबाई 30 सेंटीमीटर चौड़ाई की वर्गाकार सीट काटिए। इन दोनों सीटों को आधा मोड़िए, एक सीट पर दिखाए अनुसार रेखा खींचिए और तथा दूसरी सीट पर इतने में दिखाए अनुसार रेखा खींचिए और दोनों सीट को खींचने पर देखिए इसमें मेन बात यह कह रहा है, यहाँ पे देखिए आप समझेंगे, एक पेज लेना है, पेज को ऐसे फोल्ड कर देना है और फोल्ड करने के बाद एक, एक जो पेपर है उसको फोल्ड करके इसको और भी फोल्ड करके इसको और फोल्ड करके तो ऐसे पतला सा वो बनेगा। इसको क्या करना है, साइड से और साइड से काट देना है, तो ऐसे लंबी लंबी स्ट्रिप तैयार हो जाएंगी। जैसे ये लंबी लंबी पट्टियाँ दिखाई पड़ रही हैं आपको, इसी तरीके से लंबी लंबी पट्टियाँ और ये जैसे रेड कलर की लंबी पट्टियाँ, और बीच से इनको क्या करना है, डिजाइन चाकू से काट देना और ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसे बुनते चले जाएंगे। तो ये क्या है, यही चीज़ है बुनाई। समझ में आ रहा है, इसे बुनाई कहते हैं। इसी ढंग से धागों के दो सेटों को बुनकर वस्त्र बुने जाते हैं। धागे वास्तव में कागज़ की पट्टियों की तुलना में बहुत पतले होते हैं। देखिए जो धागे होते हैं वो वास्तव में जो कागज़ की जो पट्टी हम लेंगे उस कागज़ की पट्टी से वो क्या होता है, बहुत ही पतला होता है। वस्त्रों की बुनाई करघ करघों पर की जाती है। करघे या, या तो हस्त प्रचलित होते हैं अथवा विद्युत प्रचलित। देखिए जो धागे होते हैं उनकी पट्टियों की तुलना, देखिए यहाँ पे लिखा ना वस्त्रों की बुनाई करघों पर की जाती है। अब जो ये धागे होते हैं इनको बहुत ही लंबे लंबे उस पर सजा दिया जाता है, कई सेटों में बनाकर उसे सजा दिया जाता है और उसके बाद करघों द्वारा, देखिए ये करघा है, करघों द्वारा उसकी क्या की जाती है, बुनाई की जाती है। सही समझे आप। एक विशेष प्रकार की बुनाई, क्या आपने यह ध्यान से देखा कि स्वेटर किस प्रकार बुन जाते हैं? इनकी बुनाई में किसी एकल तागे का उपयोग वस्त्र के एक टुकड़े को बनाने में किया जाता है। समझ में आ रहा है कि जो किसी को आप स्वेटर बुनते हुए देखे होंगे या फिर आपने ऑब्जर्व किया होगा कि वो सिर्फ एक ही धागे का क्या करते हैं, एक ही गोले का जो औरतें होती हैं वो बनाती हैं, एक ही गोले का आप देखेंगे कि जनरली उसको बना देती हैं। समझ में आ रहा है। कभी किसी फटे हुए मोजे को किसी तागे को खींच कर देखिए, जब आप ऐसा करते हैं तब क्या होता है, एकल धागा लगातार खींचता चला जाता है तथा वस्त्र उधड़ता जाता है। मोजे पर मोजे और बहुत सी अन्य पहनने की वस्तुएं जो होती हैं उसमें ऐसी आप देख पाएंगे।
वस्तु ऐसी बुनाई द्वारा बने वस्त्रों से बनाई जाती हैं। इस प्रकार की बुनाई हाथों से तथा मशीनों द्वारा भी की जाती है। दोनों प्रकार की बुनाई का उपयोग विभिन्न प्रकार के वस्त्रों के निर्माण में किया जाता है। इन वस्त्रों का उपयोग पहनने की विविध वस्तुओं को बनाने में होता है। समझ में आ रहा है? अब देखिए आगे हम पढ़ते हैं वस्त्र सामग्री का इतिहास। क्या आपने कभी यह जानने का प्रयास किया है कि प्राचीन काल में लोग पहनने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया करते थे? तो बताइए, क्या आपने यह प्रयास किया है जानने का कि प्राचीन काल में जो बहुत लंबे समय पहले राजा महाराजा होते थे वो लोग क्या पहनते होंगे? तो वस्त्रों के एक विषय में पूर्व प्रमाणों से ऐसा प्रतीत होता है कि प्रारंभ में लोग वृक्ष की छालों, वल्क, बड़ी बड़ी पत्तियों अथवा जंतुओं की चर्म और समूर से अपने शरीर को ढकते थे। समझ में आ रहा है? जो पहले के लोग थे बहुत पहले, तो उस समय तो ये वस्त्र नहीं होते थे, तो उस समय वो लोग ऐसा स्टडी से पाया गया है प्रमाणों से कि जो वो लोग क्या पहनते थे, वृक्ष की छाल, बड़ी बड़ी पत्तियों अथवा जंतु के चर्म और समूर से बने शरीर को ढकते थे। समझ में आ रहा है? कृषि समुदाय में बसना आरंभ करने के पश्चात लोगों ने पतली टहनियों तथा घास बुनकर चटाई तथा डालियाँ बनाना सीखा। लताओं जंतुओं की ऊन अथवा बालों को आपस में ऐंठन देकर लंबी नहीं, इनको बुनकर वस्त्र तैयार किए। पूर्व में भारतवासी रुई से बने वस्त्र पहनते थे जो गंगा नदी के निकटवर्ती क्षेत्र में उगाई जाती थी। फ्लैक्स भी एक पादप जिस प्रकार तंतु प्राप्त होता है। प्राचीन मिस्र में वस्त्रों को बनाने के लिए रुई तथा फ्लैक्स की कृषि नील नदी के निकटवर्ती क्षेत्रों में की जाती थी। उन दिनों में लोगों को सिलाई करना नहीं आता था। उस समय लोग अपने शरीर के विभिन्न भागों को वस्त्रों से आच्छादित कर लेते थे। वे शरीर को आच्छादित करने के लिए कई विभिन्न ढंगों का उपयोग करते थे। सिलाई के सुई सिलाई की सुई के आविष्कार के साथ साथ लोगों ने वस्त्रों की सिलाई करके पहनने कपड़े को तैयार किए। इस आविष्कार के पश्चात सिली कपड़े बहुत सी विभिन्नताएं आ गई हैं, परंतु क्या यह आश्चर्यजनक बात नहीं है कि आज भी साड़ियाँ, धोतियाँ, लुंगियों तथा पगड़ियों का बिना सिले वस्त्र के रूप में उपयोग किया जाता है। जिस प्रकार समस्त देश में खाए जाने वाले भोजन में अत्यधिक विविधता देखने को मिलती है, ठीक उसी प्रकार वस्त्रों एवं पहनने की वस्तुओं में भी अत्यधिक विविधता पाई जाती है। अब देखिए, कपास का गोलक लिया है, उसके बाद उसे ओटने के बाद रेशा बनाया है और रेशा के बाद कताई किया गया है और फिर तागे में तब्दील किया गया गया। वो किस माध्यम से क्या किया गया, बुनाई और बंधाई, और ये वस्त्र हमारा क्या हो जाएगा, तैयार हो जाएगा इस तरह से। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं क्या हम समरी की हमने अभी तक क्या क्या पढ़ा। वस्त्र सामग्री अथवा वस्त्रों में विविधता, जैसे सूती, रेशमी, ऊनी और पॉलिस्टर। समझ में आ रहा है? जो वस्त्रों में विविधता है जैसे कि सूती, रेशमी और ऊनी, पॉलिस्टर। वस्त्र तागों से बनते हैं जिन्हें तंतुओं से बनाया जाता है। समझ में आ रहा है? वस्त्र जो है तागों से बनते हैं जिन्हें तंतुओं से बनाया जाता है। तंतु या तो प्राकृतिक होते हैं अथवा संश्लेषित।
संश्लिष्ट होते हैं। रेशम, ऊन और जूट कुछ प्राकृतिक तंतु है, जबकि नायलॉन और पॉलिस्टर कुछ संश्लिष्ट तंतु के उदाहरण हैं। समझ में आ रहा है? जो रेशम और ऊन और जूट है वो प्राकृतिक तंतु से बना है, जबकि नायलॉन और पॉलिस्टर क्या है? हैंडमेड है, जो कि ह्यूमन द्वारा तैयार किया गया है। रुई और जूट जैसे तंतु पादपों से प्राप्त किए जाते हैं। तंतुओं से तागा बनाने की प्रक्रिया को कताई कहते हैं। तागा की बुनाई दो प्रकार से की जाती है, जिन्हें हम वस्त्र बनाते हैं। समझ में आ रहा है? अब देखिए इसका हम प्रश्न उत्तर करते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ निम्नलिखित तंतु को प्राकृतिक तथा संश्लिष्ट में वर्गीकृत कीजिए। देखिए ना, नायलॉन क्या है? नायलॉन एक अप्राकृतिक वो है, तंतु है, ये मैन मेड है, तो इसलिए ये तो होगा नहीं। अब देखिए पॉलिस्टर, पॉलिस्टर भी तो नहीं होगा क्योंकि ये भी मैन मेड है, तो बचता क्या है? ऊन, रेशम, रेशम, पटसन। समझ में आ रहा है? तो ये, ये जो है ऊन, रेशम तथा पटसन, ये क्या है? ये सब प्राकृतिक है, और ये दोनों क्या है? अप्राकृतिक है, वो मैन मेड है, संश्लिष्ट है। नीचे दिए गए कथन सत्य है अथवा असत्य उल्लेखित कीजिए। देखिए पहला क्या दिया हुआ का तंतुओं से तागा बनता है, तो बिल्कुल सही बात है, तंतुओं से छोटे छोटे मिलकर तागा बनता है। अब देखिए अगला क्या दिया हुआ है, तो देखिए कताई क्या है? वस्त्र निर्माण की एक प्रक्रिया है, तो बिल्कुल बात सही है, सत्य है ये भी। कताई जो है वस्त्र निर्माण की एक प्रक्रिया है। जूट नारियल का बाहरी आवरण होता है, यहाँ पे जूट दिया हुआ है वो नारियल का बाहरी आवरण होता है, ऐसा उसने बोला है, लेकिन ये असत्य है क्योंकि जूट नारियल का नहीं, वो पौधे का बाहरी आवरण होता है। समझ में आ रहा है? ये भी असत्य है। रुई से बिनौले बीज हटाने की प्रक्रिया को ओटना कहते हैं, ये क्या है? सत्य है। तागों की बुनाई से हम वस्त्र का एक टुकड़ा बनता है, तो वो वो क्या है? बिल्कुल सत्य है। रेशम तंतु किस किसी पादप के तने से प्राप्त होता है, ये असत्य है। पॉलिस्टर एक प्राकृतिक तंतु है, यह असत्य है। तो देखिए तीसरा क्या है? रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पर क्या होगा? डैश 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 और यहाँ पे डैश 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 से पादप तंतु प्राप्त किए जाते हैं। क्या समझे आप? तो जो पादप तंतु है वो किससे प्राप्त किए जाते हैं? से यहाँ पे लिख लीजिए आप, कपास और पटसन से। कपास और पटसन से क्या किए जाते हैं? पादप तंतु प्राप्त किए जाते हैं। और यहाँ पे दो डैश खाली दिया हुआ है, जानतो जंतु है, तो क्या है? ऊन और रेशम। समझ में आ रहा है? देखिए चौथा, रुई तथा जूट पादप के किन भागों से प्राप्त होता है? तो रुई जो है वो फल से प्राप्त होता है, जो ऊपर फल फलता है, और जो जूट होता है वो क्या है? तना से मिलता है। समझे आप? तो देखिए नारियल तंतु से बनने वाले दो वस्तुओं के निम्नलिखित नाम लिखिए। समझ में आ रहा है? तो नारियल से बनने वाली दो वस्तुएं कौन सी हो सकती हैं भाई? तो एक तो पहला होता है पायदान, आप इसे नोट डाउन कर लीजिए, पायदान हो जाएगा, और दूसरा क्या हो जाएगा? रस्सी।
समझ में आया? अब क्या है, तंतुओं से तागा निर्मित करने की प्रक्रिया स्पष्ट कीजिए। तो जो तंतुओं से धागा बन रहा है उसकी प्रक्रिया को स्पष्ट करना है। तो इसको लिख लीजिए आप, जल्दी से कॉपी में लिख लीजिए। इस प्रक्रिया में रुई के एक पुंज से रेशों को खींचकर ऐंठते हुए ऐसा करने से रेशे पास पास आ जाते हैं और तागा बन जाता है। इस प्रक्रिया को कताई कहते हैं। समझ में आ रहा है? तो।